हेलो नमस्ते सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Ujjawall शुक्ला, आपके favourite YouTube channel Ujjawal commerce Vista पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। हमारे पिछले लेक्चर में हमने देखा था MANAGEMENT के मेन कंसेप्ट, उसके मॉडर्न कंसेप्ट और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स। आज उसी के आगे चलना है और भी बहुत सारी चीज़ें सीखनी है, समझनी है। तो बिना टाइम वेस्ट के आइए देखते हैं आपके मेन जो ऑब्जेक्ट्स हैं और फिर उसके आगे अदर हेडिंग्स। हमारे BUSINESS के मतलब यानी जो BUSINESS में जो MANAGEMENT पार्ट है उसके OBJECTIVES एक्चुअली तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन हमारे पास यहाँ सिर्फ तीन मेन OBJECTIVES हैं जिनको एक्सप्लेन करना जरूरी है। वो तीन OBJECTIVES हैं, सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशनल OBJECTIVES, दूसरा है सोशल OBJECTIVES एंड तीसरा है पर्सनल OBJECTIVES. इन तीनों ही ऑब्जेक्ट्स के अंडर में बहुत सारे डिफरेंट OBJECTIVES हैं, आइए देखते हैं उनके बारे में और समझते हैं। ठीक है, सबसे पहला ऑर्गेनाइजेशनल OBJECTIVES. ऑर्गेनाइजेशनल OBJECTIVES में सिर्फ मेन तीन ही OBJECTIVES हो सकते हैं, सिर्फ मेरे अकॉर्डिंग नहीं, आपके अकॉर्डिंग भी वही तीन होंगे, और वो है सर्वाइवल, प्रॉफिट एंड ग्रोथ। तो सर्वाइवल का मतलब हुआ अपने आप को मार्केट में एस्टैब्लिश करना और बनाए रखना, क्योंकि ये दोनों ही चीजें ही बहुत ज्यादा जरूरी हैं। भाई आप अपने आप को इंट्रोड्यूस तो करा देते हो मार्केट में, लेकिन आपकी कुछ गलत प्रैक्टिसेस की वजह से आपका जो मार्केट में जो सर्वाइवल यानी जो है लाइफ है, यानी आपकी BUSINESS की जो लाइफ है वो बहुत जल्दी ओवर हो जाती है। या तो आप किसी गलत एक्टिविटी में पड़ जाते हो, या फिर लोगों के साथ कहते हैं ना ब्लैक मार्केटिंग या फिर जालसाजियां वगैरह शुरू कर देते हो। तो वो चीज सारी जो है सर्वाइवल को अफेक्ट करती है। ठीक, तो MANAGEMENT का ये मेन पार्ट है कि BUSINESS को जब ऑन किया जाए, यानी इंट्रोड्यूस किया जाए मार्केट में, उसके बाद वो कितने दिनों तक वहां टिका, यानी टिका है या स्टेबल है या स्टैंड कर सके, वो चीज हमारी मेन हेडेक होती है। ठीक, दूसरा है प्रॉफिट। भाई जब सर्वाइवल हो गया BUSINESS का तो प्रॉफिट तो होना ही होना है, लेकिन जरूरी नहीं कि सर्वाइवल हो गया तो प्रॉफिट भी हो जाएगा, क्योंकि प्रॉफिट के लिए आपको कोशिश ये करनी होती है कि मिनिमम कॉस्ट पे मैक्सिमम आउटपुट निकल पाए। ठीक, और इसके लिए अगर आप शुरुआत में BUSINESS लॉन्च कर रहे हैं तो आपको भाई मैनुअली काम करना पड़ता है, यानी मैन पावर ज्यादा होती है, मशीनरी कम होती है। तो जब मैन पावर है तो मैन पावर की वजह से आप प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन नहीं कर पाते, क्योंकि raw material cost, labour cost और भी सारे जितने भी कॉस्ट यानी ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होते हैं वो सब के सब आपको मीट आउट करने होते हैं अपनी सेल प्रोसीड से मिले हुए रेवेन्यू से। ठीक है, तो प्रॉफिट का मेन मतलब है कि आप ऐसा MANAGEMENT कीजिए BUSINESS का कि प्रॉफिट भी आपको मिले और साथ ही साथ आप सर्वाइवल भी कर पाए। ठीक है, और लास्ट है ग्रोथ। ग्रोथ में आपके सर्वाइवल और प्रॉफिट का जो पॉइंट है ये दोनों एडअप हो जाता है, यानी आप जब सर्वाइव कर गए, आपने प्रॉफिट अच्छा कमाना शुरू कर दिया, तो उसके बाद आपके लिए ग्रोथ जो प्रोस्पेक्ट है ये बहुत इजी हो जाता है। ठीक, भाई ग्रोथ क्या है? ग्रोथ में का मेन मतलब है कि हम अपने कॉम्पिटिटर्स को टफ कॉम्पिटिशन दे पाए और कॉम्पिटिशन देने के साथ साथ हम उनके साथ कहते हैं ना लोहा ले सके हर एक चीज में, मतलब एक्सट्रीम फाइनेंशियल कंडीशंस हो, बैड फाइनेंशियल कंडीशंस हो, चाहे जैसी हो, तो हम अपने आप के पास इतना पैसा रख पाए कि हमारे लिए ग्रोथ भी पॉसिबल होती रहे। ग्रोथ का मतलब है फिजिकल Physical growth plus societal acceptance both, ठीक है। तो ये तो हुआ ऑर्गेनाइजेशन OBJECTIVES. अब ये बात करते हैं सोशल OBJECTIVES की। सोशल OBJECTIVES में मैं मतलब भाई सोसाइटी के लिए सोशल OBJECTIVES क्या हो सकता है BUSINESS के? सबसे पहली चीज कि भाई एक नॉर्मल कंज्यूमर अच्छी चीजें चाहता है, कम दाम पे चाहता है। कम दाम मतलब एक वाजिब दाम पे चाहता है। क्या हमसे जबकि जब गुड जब सर्विसेज पे जब हम चार्ज करें तो उसे ये ना लगे कि अरे यार बहुत महंगा दे रहे हैं या बहुत सस्ता दे रहे हैं। सस्ता दे रहे हैं तो वहां भी इन्फीरियरिटी आ जाती है कि सस्ता है तो खराब होगा पक्का, ठीक। तो मेन है कि सोशल OBJECTIVES में जो सबसे पहला जो आपका ऑब्जेक्टिव है वो है क्वालिटी प्रोडक्ट्स। ऑब्वियस सी बात है भाई कि हर इंसान क्वालिटी प्रोडक्ट ही चाहता है। कौन अब खराब प्रोडक्ट आपसे खरीदेगा? कोई नहीं खरीदेगा, है ना। सेकेंड है रीजनेबल प्राइस। बिल्कुल आप क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर कर रहे हो लेकिन आप उसको महंगा बेच रहे हो, कौन लेगा भाई? महंगा सामान तो वही खरीद सकता है ना जिसके पास कई लाख मतलब लाखों में इनकम हो या करोड़ों में इनकम हो। लेकिन अगर एक मीडियम क्लास की बात करूं तो मीडियम क्लास का आदमी क्वालिटी प्रोडक्ट लेना चाहता है लेकिन एक रीजनेबल प्राइस पे लेना चाहता है, तो वो सोसाइटी के अगेंस्ट चला जाएगा अगर आपने उस पर्टिकुलर गुड्स को जो कि आपका क्वालिटी प्रोडक्ट आप कह रहे हो कि है, उसे अगर आप रीजनेबल प्राइस पे अवेलेबल नहीं करवा पाते, ठीक है। फिर है एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज। बिल्कुल एक BUSINESS हाउस यानी एक management on the whole business management का एक अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि उनके BUSINESS ऑपरेशन की वजह से लोगों को रोजगार भी मिले, यानी लोग अपनी लाइवलीहुड अर्न कर सकें, नौकरी पा सकें और अपना प्लस अपने जो डिपेंडेंट्स हैं उनको जो है फाइनेंशियली हेल्प कर पाए या एसोसिएशन मिल पाए। तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी एक फैक्टर बनता है सोशल OBJECTIVES में कि आप अगर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन नहीं कर पा रहे हैं तो वो एक तरीके से आपकी नेगेटिविटी में चला जाता है, ठीक है। इकोनॉमिक वेल्थ, इकोनॉमिक वेल्थ का मतलब है कि एक BUSINESS के या एक BUSINESS हाउस के पास in the form of management ये कोशिश होनी चाहिए कि वो जो भी इकोनॉमिक वेल्थ है आसपास या उनके पास, उसका एक जनरलाइजेशन हो जाए, मतलब सबके पास बराबर पैसा हो, बराबर रोटी कपड़ा सब कुछ हो, ठीक। सेंट्रलाइजेशन ऑफ मनी नहीं होना चाहिए, यानी मतलब सारा कंट्रोल किसी एक के हाथ में नहीं जाना चाहिए, it should be decentralised, ठीक है। फिर जनरलाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक वेल्थ हो गया, हाँ, जनरलाइजेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज हो गया। ट्रेनिंग प्रोग्राम, ट्रेनिंग प्रोग्राम का मतलब है कि भाई सोशल OBJECTIVES है आपके पास, भाई वर्कफोर्स है, वर्कफोर्स अगर प्रॉपर ट्रेन नहीं होगी तो आप BUSINESS में आगे कैसे बढ़ोगे, पॉसिबल नहीं है ना। अब मान लो कोई मिस्टर एक्स है, उन्हें स्मार्ट मशीन चलाना नहीं आता, अब आपने उनको रख दिया स्मार्ट मशीन पे, उन्होंने कोई गलत बटन प्रेस कर दी, गलत बटन प्रेस की, उसका कुछ और असर हुआ, जो चीज बननी चाहिए थी मशीन ने उसको तोड़ मरोड़ के बाहर फेंक दिया, ठीक है। तो ये चीज नहीं होती है। और ट्रेनिंग एंड डेवलप, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में आपका सिर्फ एक चीज नहीं आती, उसमें एजुकेशनल, social, promotional and health, यानी जितने भी आपके कहते हैं ना कि वो अपडेट करते रहना चाहिए अपने एम्प्लॉयज को अकॉर्डिंग टू सिनेरियो, यानी अकॉर्डिंग टू जो टाइम चल रहा होता है, जो सिनेरियो या ट्रेंड चल रहा था, उसके अकॉर्डिंग हमें अपने वर्क फोर्स को ट्रेन करते रहना होगा ताकि वो कंपटीशन से जो है क्या कहते हैं शोल्डर मैच कर पाए, ठीक है। फिर है एनवायरमेंट फ्रेंडली प्रोडक्शन मेथड्स। बिल्कुल आपके जो भी प्रोडक्शन मेथड्स हैं that should be environment friendly, यानी आपके प्रोडक्शन मेथड की वजह से एनवायरमेंट को डैमेज नहीं होना चाहिए और एनवायरमेंट के यानी आपके आसपास रहने वाले लोगों को भी कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, चाहे वो हेल्थ हैजार्ड हो, उनका फिजिकल हैजार्ड हो या कोई भी हैजार्ड हो या एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हो, इनमें से कुछ भी आपका नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब आइए बात करते हैं पर्सनल Objectives की, जो कि लास्ट ऑब्जेक्टिव है Objectives ऑफ MANAGEMENT का। इसमें सबसे पहला एडिक्वेट सैलरी। आप किसी से काम ले रहे हो, मान लो 12 घंटे से ज्यादा काम ले रहे हो और आप उसको सिर्फ 10,000 रुपए दे रहे हो, क्या ये सही है? नहीं ना भाई, जितना आप उससे काम ले रहे हो अगर उतना ही उसको कीमत भी अदा करोगे ना तो वो अपने आप को आपके सामने एकदम बिछा देगा, यानी कहेगा कि हाँ मेरा बॉस बहुत अच्छा है, अच्छी सैलरी देता है और उसके अकॉर्डिंग काम भी लेता है, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप उसे एडिक्वेटली सैलरी पे कर रहे हो और आप उसे जितना काम लोगे उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन आप उसे सिर्फ 10,000 पे कर रहे हो लेकिन उससे कम से कम 12 से 15 घंटे की सर्विस ले रहे हो तो वो एक्सप्लॉयटेशन हो जाता है उसका, ठीक है। दूसरा है गुड वर्किंग कंडीशन। भाई हर एक एम्प्लॉय यानी हर एक ह्यूमन रिसोर्स को जो कि आपके अंडर में काम कर रहा है उसे अच्छी वर्किंग कंडीशन चाहिए, यानी प्रॉपर वेंटिलेटेड हो, गर्मी ना हो और पंखे की प्रॉपर लाइट फैसिलिटी हो, फैन फैसिलिटी हो और रिफ्रेशमेंट फैसिलिटी हो, बाकी सारी चीजें, ठीक है। फिर है पीयर रिकॉग्निशन। पीयर रिकॉग्निशन का मतलब है आपके आसपास के जो लोग हैं, जब आप काम कीजिए तो वो आपको समझें, जाने और आपको सम्मान दें, यानी रिस्पेक्ट अर्न कर पाए आप। और ये सबसे बड़ा फैक्टर बन जाता है एक MANAGEMENT के OBJECTIVES में कि वो ऐसा कर पाए, क्योंकि अगर आपके कलीग्स और आपके जो क्या कहते हैं बॉस हैं, अगर आपके काम को देख रहे हैं लेकिन आपको क्या कहते हैं वो शाबाशी नहीं दे रहे हैं, प्रेज नहीं कर रहे हैं, आपको आपकी तारीफें नहीं हो रही हैं, तो आप इससे थोड़े से डिमोरलाइज हो जाते हो कि इतना काम करता हूँ फिर भी कोई तारीफ नहीं मिलती, ठीक। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, ये तो भाई ऑब्वियस सी बात है कि भाई हर एक एम्प्लॉय को अपना ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट चाहिए ताकि वो अपने आप को प्रमोट कर पाए और बेटर चीज के लिए, यानी और बेटर परफॉर्मेंस के लिए, ठीक है। और लास्ट है social recognition. Peer recognition, social recognition मतलब सिर्फ इतना है कि पीयर रिकॉग्निशन जहाँ पे वर्क एनवायरनमेंट में रिकॉग्निशन की बात है, वहीं सोशल रिकॉग्निशन का मतलब है कि सोसाइटी एट लार्ज भी आपको जाने, आपकी रिस्पेक्ट करे, आपको प्यार करे वगैरह, ठीक है। तो अब आपके सामने मैं रखने वाला हूँ जो अगला पॉइंट है वो है IMPORTANCE ऑफ MANAGEMENT का। आइए देखते हैं और फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, अब आपके सामने मैंने पॉइंट रखा है Importance ऑफ MANAGEMENT. इसमें मेन आपके 5 पॉइंट है, आइए देखते हैं और उसके बाद आगे चलेंगे। मेन है भाई MANAGEMENT, मैंने पहले बताया था कि MANAGEMENT एक ग्रुप एक्टिविटी है, ग्रुप गोल अचीवमेंट एक्टिविटी है। तो जाहिर सी बात है जब ग्रुप एक्टिविटी है तो वहां पे हमारा एक ही टारगेट है, जब ग्रुप वर्क करेगा एक साथ तो जो भी हमने गोल पहले से फोकस करके रखा है उसे हम अचीव कर पाएंगे, और जब वो अचीवमेंट हो जाएगा तो वो हमारे अचीवमेंट में हेल्प ही करेगा। यानी on the whole management it helps in achieving group goal. Group goal का मतलब है, ग्रुप का मतलब है पूरे BUSINESS का गोल, क्योंकि BUSINESS में हर एक बंदा एक फैमिली मेंबर की तरह ट्रीट किया जाता है, ठीक है। और जब सब सारे एक साथ मिलकर काम करते हैं तो अल्टीमेटली टारगेट क्या होता है कि BUSINESS का जो ग्रुप गोल है उसे हम अचीव कर लें जितनी जल्दी हो सके, और वो गोल है survival, profit and growth, that's it. दूसरा है इम्प्रूव एफिशिएंसी। MANAGEMENT आपको एफिशिएंसी इंप्रूव ऐसे करता है कि आपको देखिए सबसे पहली चीज ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाता है, लेकिन ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी कई सारी चीजें हैं जिसमें आपके ये हैं ट्रेनिंग डेवलपमेंट है, प्लानिंग है, ऑर्गेनाइजिंग है, डायरेक्टिंग है, कंट्रोलिंग है, कोऑर्डिनेशन है, ये सारे के सारे मिल करके ही आपके एफिशिएंसी को इम्प्रूव करते हैं। और दूसरी चीज जो मैंने कहा ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट प्रोग्राम्स, उसमें एजुकेशनल प्रोग्राम, वोकेशनल प्रोग्राम और जितने भी आपके क्या कहते हैं यानी फिजिकल एफिशिएंसी रिलेटेड प्रोग्राम्स होते हैं, उन सब में भी आपको असिस्टेंस दिया जाता है, ठीक है। क्रिएट डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन, बिल्कुल डायनामिक का मतलब है एडजस्टेबल, कि हम सिचुएशन के अकॉर्डिंग कम या ज्यादा एडजस्ट हो सके आराम से। लेकिन अगर आप रिजिड पर्सनैलिटी के हैं यानी इनफ्लेक्सिबल पर्सनैलिटी के हैं तो आप फिर कुछ नहीं कर सकते, ठीक। तो मेन है कि अगर एक डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन बना रही है MANAGEMENT का मतलब है जैसी जरूरत होगी हम वैसा MANAGEMENT करेंगे। यानी अगर बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं तो ज्यादा MANAGEMENT की जरूरत है, छोटे लेवल पे काम कर रहे हैं तो छोटे लेवल का MANAGEMENT जरूरत है, ठीक। फिर है helps in achieving personal objectives. Personal objectives में आपकी कई सारी चीजें आती हैं, अभी मैंने इसके पहले वाले में आपको बताया था। पर्सनल OBJECTIVES में आपके आते हैं promotion, development, growth, training and the most important thing is peer recognition and social recognition, जो कि एक पर्सनल OBJECTIVES में भी आता है। तो MANAGEMENT आपके लिए टाइम बाय टाइम यानी पीरियोडिकली आपके लिए डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाता रहता है, ओरिएंटेशन प्रोग्राम चलाता रहता है, ताकि आप अपने आप को और बेटर बना पाए और सोसाइटल रिकॉग्निशन मिले, पीयर रिकॉग्निशन मिले, जिसकी आपको एक्सपेक्टेशन होती है, ठीक है। और फिर लास्ट है helps in development of society. बिल्कुल भाई, डेवलपमेंट, सोसाइटी डेवलपमेंट कैसे होता है? जब एक BUSINESS ऑर्गेनाइजेशन अपनी तरफ से CSR यानी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की जब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी जब वो पे करता है, यानी in the form of 2 या 2 to 4% of their total net profit, तो उससे भी सोसाइटी का डेवलपमेंट होता है। यानी आपके एरिया को डेवलप कर देगा, उसको बढ़िया से बनवा देगा, या आपको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी दे देगा, और दूसरी चीज आपका बेटर लिविंग स्टैंडर्ड कर देगा, और भी बहुत सारी चीजें आपके बच्चों की पढ़ाई में स्पॉन्सर कर देंगे कि हाँ, कि आपके बच्चे की हर लेवल की पढ़ाई यानी पोस्ट ग्रेजुएशन या मास्टर्स या जहां तक वो पढ़ना चाहता है वहां तक की पढ़ाई हम फाइनेंस करेंगे। आप बस अपने बच्चे को, यानी आप बस हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे साथ काम कीजिए, आपकी जितने भी फैमिली सारा खर्चा हम उठाएंगे, ठीक है। ये सारी चीजें हैं जो कि सोसाइटी के डेवलपमेंट में काम आती है। और मुझे कहने की जरूरत नहीं है, ऐसे कई बड़े BUSINESS हाउसेज हैं जो कि ऐसा करते हैं, जिनमें विप्रो है यानी अजीम प्रेम जी हैं, आदित्य बिरला ग्रुप है, टाटा है, ये सारे लोग इन सारी चीजों में एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो अब आइए बात करते हैं NATURE ऑफ MANAGEMENT की। एक्चुअली NATURE में दो तरीके की, मैं अभी ऐसे नहीं बताऊंगा, मैं आपको nature of management through board writing बताता हूँ, ठीक है। Stay tuned. अब आइए अगला टॉपिक आपके सामने रख रहा हूँ जो कि है NATURE ऑफ MANAGEMENT का। और वैसे तो NATURE ऑफ हर इंसान के अंदर दो, मतलब मैं MANAGEMENT से थोड़ा हटके बोल रहा हूँ कि MANAGEMENT के अलावा अगर हम देखा जाए तो हर एक चीज के अंदर दो तरह के NATURE होते हैं। एक साइंस का NATURE होता है, दूसरा आर्ट का NATURE होता है। अब आप सोचेंगे साइंस और आर्ट मैंने आज क्यों यहाँ उठा दिया मामला। देखिए मेन क्या है कि हम अपनी लाइफ में, यानी अब तक जब पहली बार बच्चा पैदा होता है और प्लस उसके लास्ट ब्रेथ तक, हम दो चीजों से हमेशा जो है कांटेक्ट में रहते हैं, वो है साइंस और आर्ट दोनों। साइंस का मतलब है जब कोई चीज हम प्री एस्टैब्लिश्ड होती है या वेल एस्टैब्लिश्ड थ्योरी होती है, that is known as science. और साइंस का मेन मतलब है एक्सपेरिमेंटेशन। साइंस भाई हम लोग जो नॉर्मली साइंस पढ़ते हैं या हम लोग जो मोबाइल फोन यूज करते हैं वो भी तो एक साइंस है ना। तो वो क्या है, एक सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, यानी ऑलरेडी उसमें प्री इंस्टॉल्ड इंस्ट्रक्शंस है फोन के अंदर कि हाँ भाई अगर ये टच पैड प्रेस करेंगे तो ये नंबर दबाना है, मतलब ये नंबर अगर टच पैड प्रेस करेंगे तो ये नंबर स्क्रीन पे दिखेगा, ठीक है। उसी तरीके से साइंस अगर हम और ज्यादा डीप में जाएं तो यहाँ पे कई पॉइंट्स हैं जिनको मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। Just focus on the board. Main है that management as a science अगर देखा जाए तो सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है। इस सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज में आपके MANAGEMENT प्रिंसिपल्स, थ्योरीज और प्रैक्टिसेस तो खैर आर्ट में चला जाएगा, वो आपके साइंस में नहीं आएगा, ठीक है। दूसरा है आपके जितने भी MANAGEMENT के प्रिंसिपल्स और प्रैक्टिसेस बनी है या थ्योरीज बनी है, they all are made on based on experimentation. Experiment किया गया। और एक चीज और कि साइंस में कोई पर्सनल कहते हैं पर्सनल एप्लीकेशन नहीं होता, वहां पे यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस होती है कि हाँ अगर कोई चीज है तो उसे हर कोई एक्सेप्ट करता है। और रही बात अगर आर्ट की बात है तो आर्ट में पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन यानी अपना पर्सनल व्यू भी उसमें दिया जाता है कि नहीं ये ऐसे नहीं ऐसे हो सकता है, ऐसे बेस्ट होगा। लेकिन अगर साइंस की बात करूं तो साइंस में मेन है आपका कि ये प्रिंसिपल बेस्ड तो है ही है, बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन है, यानी जितनी बार हम एक्सपेरिमेंट करते हैं उतनी बार कुछ नया निकल के आता है। लेकिन उसके बाद उस पर्टिकुलर फाइंडिंग की यूनिवर्सल वैलिडिटी हो जाती है, उसके हर कोई मानता है। जैसे न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन है, आर्किमिडीज प्रिंसिपल है, जो कि साइंस के प्रिंसिपल्स हैं। तो साइंस है ना, तो वे ये सारी चीजें वेल एस्टैब्लिश्ड हैं, यानी इनको खोजा गया, कंफर्म किया गया, तब उसे साइंस बनाया गया है, वरना साइंस में वो पार्ट कभी नहीं बन सकता। ठीक है, तो अगर आपके लिए कंफ्यूजिंग है तो एक शॉर्ट ब्रीफ और दे देता हूँ कि साइंस का मेन मतलब है यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस, लेकिन आर्ट कभी यूनिवर्सली एक्सेप्टेड नहीं होती, क्योंकि हर चीज की अलग आर्ट यानी हर एक मेथडोलॉजी हर एक चीज की अलग होती है। लेकिन साइंस एक स्टैंडर्ड वे पे चलता है, यानी एक यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस हो गई तो वो एक स्टैंडर्ड मामला चल जाता है कि हाँ हमको इसी बेस पे से आगे बढ़ाना है। लेकिन आर्ट हर एक चीज के अकॉर्डिंग चेंज होती रहती है, जो हमको सबसे बेस्ट मेथड लगता है हम उसे फॉलो करते हैं। ठीक, तो वही चीज मेन है कि आपका आर्ट में। तो MANAGEMENT एज ए साइंस आपको क्लियर हो गया होगा कि भाई MANAGEMENT में भी ऐसे कई प्रैक्टिसेस एंड थ्योरीज हैं जिनके दम पे MANAGEMENT को प्रूव किया गया है। ठीक, जिसमें F.W. Taylor है, हेनरी फेयोल हैं, मैकवर्थी हैं और भी बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अपनी अपनी थ्योरीज दी MANAGEMENT में। तो वो सब आर्ट प्लस साइंस दोनों का कॉम्बिनेशन था। साइंस इसलिए था क्योंकि उन्होंने एक्सपेरिमेंटेशन किया, एक्सपेरिमेंटेशन करने के बाद जब उनको लगा कि हाँ ये हमारी थ्योरी सही है और ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, तब उन्होंने उसको साइंस के फॉर्म में डाला। ठीक, और यही काम साइंटिस्ट भी करते हैं कि भाई कोई चीज नई खोजनी होती है तो they keep on going with the experimentation and when they find the exact thing they just कहते हैं वो पब्लिसाइज कर देते हैं पब्लिक के लिए कि हाँ भाई हमने ये फाइंडिंग निकाली है, अब आप इसको देख सकते हैं। ठीक, तो उसे यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस मिल जाता है। ठीक, अब आइए आर्ट पे फोकस करते हैं कि आर्ट एग्जैक्टली है क्या। आर्ट का मतलब है, देखिए आर्ट में कई सारी चीजें होती हैं, पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन होगा, प्रैक्टिस होगी, और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है क्रिएटिविटी। हम एक ही काम को अलग अलग तरीके से कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन क्या एक ही थ्योरी को बार बार प्रूव किया जाता है? नहीं, हम उस थ्योरी को पढ़ते हैं, इलेबोरेट करते हैं, अपने सेंस में समझते हैं, लेकिन वो थ्योरी ऑलरेडी प्री एस्टेब्लिश्ड है और वेल एस्टेब्लिश्ड है। उसके आगे उसमें कुछ और, हाँ उसमें अगर और डीप स्टडी करनी तो बात दूसरी, लेकिन वो पर्टिकुलर थ्योरी जो साइंस की है, चाहे वो किसी भी प्रिंसिपल की बात कर लो, वो क्या कभी चेंज किए जा सकते हैं? नहीं, वो मानक बना दिया उन्होंने, स्टैंडर्ड बना दिया कि इसके आगे इसमें कुछ नहीं हो सकता, ये जो हमने बता दिया सो बता दिया। ठीक, लेकिन आर्ट में क्या, आर्ट मैंने कहा था कि अकॉर्डिंग टू स्ट्रीम हम आर्ट बदल सकते हैं, चेंज की जा सकती है, ठीक। और जब चेंज की जा सकती है तो जाहिर सी बात है कि हम उसमें कुछ नयापन ला सकते हैं, यानी some new innovations can be introduced in the existing one. तो वही है कि MANAGEMENT को आर्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि भाई हम अलग अलग सिचुएशन के अकॉर्डिंग MANAGEMENT करते हैं। इंटेंस सिचुएशन है इंटेंस थिंकिंग करेंगे, लाइट सिचुएशन है लाइट थिंकिंग करेंगे, मीडियम सिचुएशन है मीडियम थिंकिंग करेंगे, ठीक। कोई बहुत बड़े लेवल का फंक्शन है तो उसमें ज्यादा MANAGEMENT की जरूरत है, ज्यादा मैन पावर की जरूरत है। घर का कोई छोटा सा फंक्शन है तो वहां पे घर के लोग ही उसको मैनेज कर लेंगे, है ना। तो ये आर्ट हुई ना। और साइंस क्या है कि उसके सर्टेन प्रिंसिपल्स हम फॉलो करते हैं, वो प्रिंसिपल्स और जो थ्योरीज हैं well established, that comes under science, ठीक है। पर्सनलाइज एप्लीकेशन मैंने बताई दी है, सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है। भाई ये दोनों ही सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है, लेकिन डिफरेंस सिर्फ मेथोडोलॉजी, यानी आर्ट में हम मेथोडोलॉजी का डिफरेंस करते रहते हैं और लेवल का डिफरेंस करते रहते हैं, लेकिन साइंस में ऐसा नहीं है। साइंस में जो एक बार थ्योरी एस्टैब्लिश हो गई सो हो गई, ठीक है। फिर है existence of theoretical knowledge. Theoretical knowledge तो है, लेकिन उसके साथ साथ हमारी मेथोडोलॉजीज भी तो अलग अलग होती है बॉस, उसके बिना तो काम नहीं होता ना, ठीक। तो I think आपको MANAGEMENT एज अ साइंस और MANAGEMENT एज अ आर्ट दोनों क्लियर हो गया होगा। अब मैं इन दोनों का ही एक कंपैरेटिव स्टडी लाने जा रहा हूं आपके सामने। वैसे कंपैरेटिव स्टडी ये भी है, लेकिन मैं उसको और ज्यादा प्रिसाइज करना चाहता हूं। सबसे पहली चीज है, अगर हम देखें, ध्यान से देखे जाए तो देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ एक्सपेरिमेंटेशन है। एक्सपेरिमेंटेशन किसी एक चीज को बार बार करके प्रूव करने के लिए होता है, लेकिन जहाँ आर्ट की बात कर लो वहां आर्ट में क्रिएटिविटी और प्रैक्टिस होती है। लेकिन साइंस में क्या कोई क्रिएटिविटी होती है? नहीं, साइंस में क्रिएटिविटी एग्जैक्टली नहीं होती, लेकिन उसमें एक्सपेरिमेंटेशन होता है। उसी एक ही चीज को प्रूव करने के लिए या उसको एक फैक्ट बनाने के लिए हम बार बार वही वही एक्सपेरिमेंट्स रिपीट करते रहते हैं। तो मेन चीज है, साइंस एक वेल एस्टैब्लिश्ड थ्योरी है, जबकि आर्ट अपने कंडीशन सर्कमस्टांसेस के अकॉर्डिंग हम चेंज करते रहते हैं, ठीक। अब वो चेंजिंग ही आर्ट कहते हैं, क्योंकि उसमें जितनी बार हम आर्ट चेंज करेंगे उतनी बार हम अपना ज्यादा ब्रेन लगाएंगे और ज्यादा क्रिएटिव बनाएंगे और ज्यादा उसमें प्रैक्टिसेस डालेंगे। तो जितनी ज्यादा क्रिएटिविटी होगी, जितनी ज्यादा प्रैक्टिसेस होंगी, उतना ज्यादा ही आर्ट और ज्यादा कहते हैं निखर के आती है बाहर, और ज्यादा फ्लरिश करती है और ज्यादा डेवलप और ग्रो करती है, ठीक। तो आपके सामने मैंने दोनों चीजें रख दी, management as a science, management as an art, और फिर दोनों का कंपैरेटिव स्टडी भी आपके सामने रखा, ठीक है। अब अगले आपके सामने जो अगला मैं पेश करने जा रहा हूं वो है MANAGEMENT एज अ प्रोफेशन। तो आइए देखते हैं कि MANAGEMENT एज अ प्रोफेशन क्या एग्जैक्टली चीज है और क्यों लोग इसे एज अ प्रोफेशन अपनाते हैं, ठीक है। Stay tuned.
अब अगला टॉपिक हमारे सामने है MANAGEMENT एज अ प्रोफेशन। इससे पहले कि मैं इस पे लाइट थ्रो करूँ, उसको आपके सामने एक्सप्लेन करूँ, मैं एक चीज आप सभी से जानना चाहता हूँ कि what is mean by profession. हम सभी जानते हैं प्रोफेशन का मतलब होता है एक ऐसी स्पेशलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज, यानी एक ऐसा स्पेशल नॉलेज एक पर्टिकुलर स्ट्रीम में जिसमें हमको कोई बीट ना कर पाए, है ना। जब वहां बीटेबिलिटी नहीं, यानी इनविंसिबल मामला है कि आपको कोई बीट नहीं कर सकता, means profession is an invincible stream. तो क्या MANAGEMENT को एज अ प्रोफेशन देखा जा सकता है? बिल्कुल देख सकते हैं। MANAGEMENT एज अ प्रोफेशन अगर मैं बात करूं, जैसे प्रोफेशनल, अगर मैं प्रोफेशनल बॉडीज हूं, जैसे डॉक्टर है, इंजीनियर है, आर्किटेक्ट है, सीए है, ये सब क्या है? ये प्रोफेशनल्स इसलिए हैं क्योंकि इनके पास अपनी फील्ड की बहुत ही तगड़ी नॉलेज होती है, इन्हें कोई इनकी फील्ड से हिला नहीं सकता। खासकर डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट। भाई डॉक्टर है, जान बचाता है, लाइफ सेवर है, उसके पास अच्छी खासी मेडिसिन की नॉलेज होती है, कौन सी मेडिसिन कब लेनी है, कितनी लेनी है, कितनी डोज में लेनी है, कब कब लेनी है, कब तक लेनी है, ये सब वो बताता है। ठीक, क्या हम अपने से डॉक्टर बन सकते हैं? मान लो हमें खाने से बुखार की दवा, हमने गलती से पेट दर्द की दवा खा ली, तो पेट दर्द नहीं भी था तो भी वो दवा अपने अंदर पेट के दर्द को कंट्रोल कर रही है, ये गलत है। तो वैसे ही जब MANAGEMENT एज अ प्रोफेशन को हम लेके चलते हैं तो उसमें सबसे पहली चीज प्रोफेशनलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज होनी चाहिए, कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए, और दूसरी चीज की आपका किसी पर्टिकुलर रेगुलेटरी बॉडी से रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, जिसमें जैसे मान लीजिए सीए है तो उनका ICWAI से रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, CS है तो ICS मतलब Indian Company Secretaries Institute of India यानी ICSI है, तो किससे होना चाहिए। इंजीनियर्स हैं तो उनका अपने यानी अलग कोड ऑफ कंडक्ट चलता है, डॉक्टर्स हैं तो उनका MBBS degree होनी चाहिए। हाँ, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि एक प्रोफेशनलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज में डिग्री की ज़रूरत होती है। जैसे कोई बीटेक है तो बीटेक की डिग्री होल्ड करेगा, कोई एमटेक है तो एमटेक की डिग्री होल्ड करेगा, कोई डॉक्टर है तो MBBS की डिग्री होल्ड करेगा। तो जहाँ डिग्री नहीं होती क्या वहां पे प्रोफेशनलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज देखा जाता है? नहीं, हम ऐसा नहीं मानते कि जिसके पास डिग्री नहीं उसके पास कुछ नहीं, ठीक है। तो वैसे ही MANAGEMENT का मामला, वैसे तो MANAGEMENT में आजकल प्रोफेशनलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेजेस हैं, जैसे ये हैं हमारे IIM से यानी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ MANAGEMENT से, जो कि टॉप 7 थे, लेकिन अब और शायद 5 और बढ़ाए गए हैं, टॉप 12 IIM से। वहां से जो हमें क्या कहते हैं मैनेजर की जो पढ़ाई की जाती है प्लस उसमें जो डिग्री मिलती है MBA की, वो हमें एक प्रोफेशनल बनाती है। तो मेन ऑन the whole सिर्फ इतना है कि अगर MANAGEMENT एज अ प्रोफेशन देखा जाए तो वो एक प्रोफेशनलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज के सेंस में देखा जा सकता है। और इस पे आजकल गवर्नमेंट प्लस कंपनियां दोनों ही बहुत ज्यादा फोकस करती हैं कि हमारे जो मैनेजर्स हैं उन्हें प्रॉपर कोड ऑफ कंडक्ट पता हो और वो किसी अनएथिकल प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व ना हो, यानी किसी भी इलीगल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व ना हो, उनका बिहेवियर बहुत अच्छा हो कि जब हमारे BUSINESS में कस्टमर्स आए तो वो उन्हें अट्रैक्ट कर पाए, हमसे हमको ज्यादा से ज्यादा BUSINESS दिला पाए, ये सारी चीजें, ठीक है।
तो ये तो था एक रफ आइडिया जो आपको मैंने दिया। अब आइए बात करते हैं इस बोर्ड पे लिखे हुए हेडिंग के अकॉर्डिंग, जिसमें आपको और ज्यादा क्रिस्टल क्लैरिटी मिलेगी। सबसे पहले चीज well defined body of knowledge है। बिल्कुल है भाई कि MANAGEMENT जब लोग पढ़ाई करते हैं तो उसमें कई सारे प्रिंसिपल्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं, जिसको हम पढ़ते हैं, समझते हैं और फिर उसके अकॉर्डिंगली हम बिहेव करते हैं। ये सारे जो प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिसेस और थ्योरीज हैं ये आपको टेक्स्ट बुक्स में मिलती हैं और वही टेक्स्ट बुक जब आप पढ़ के पास होते हैं तो आपको degree in the form of degree आपको रिजल्ट करती है। ठीक है। सेकेंड है रिस्ट्रिक्टेड एंट्री। रिस्ट्रिक्टेड एंट्री का मतलब है कोई आम आदमी ना ही ICWAI में जा सकता है, ना ही MBBS की डिग्री यानी डॉक्टरी पेशे में घुस सकता है, और ना ही किसी ऐसे प्रोफेशनलाइज्ड बॉडी यानी BCI यानी बार काउंसिल ऑफ इंडिया। अगर आप एक लॉयर हैं तो अगर आप BCI यानी बार काउंसिल ऑफ इंडिया से आप रजिस्टर्ड नहीं हैं तो आपको एक अच्छा वकील नहीं देखा जाता। ठीक है। वैसे BCI है, ऐसे ICAI है, Institute of Chartered Accountants of India. ये एक ऐसा रेगुलेटरी बॉडी है जो कि जितने भी चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं उन्हें रेगुलेट करता है, उनके कोड ऑफ कंडक्ट को रेगुलेट करता है कि वो किसी गलत किसी इलीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व ना हो और उसकी वजह से सोसाइटी एट लार्ज को नुकसान ना हो। ठीक। तो रिस्ट्रिक्टेड एंट्री सिर्फ इसी वजह से क्योंकि यहाँ पे यानी ICAI, ICWAI, ICSI, BCI जितने भी हैं, जितने भी मतलब सेल्फ रेगुलेटेड यानी ऑटोनॉमस बॉडीज हैं, ये सब के सब बहुत स्ट्रिक्ट हैं आपके रजिस्ट्रेशन को लेकर के, यानी उनके द्वारा बनाए गए प्रोफेशनल्स के रजिस्ट्रेशन को लेकर के बहुत ज्यादा कॉन्शियस होती है। वो किसी भी तरीके का फ्रॉड या धोखा नहीं देखती और ना बर्दाश्त करती। ठीक है। तीसरा है प्रेजेंस ऑफ प्रोफेशनल एसोसिएशन। बिल्कुल, प्रोफेशनल एसोसिएशन का मेन मतलब ही है कि अगर कोई लॉयर है तो BCI क्या बार काउंसिल ऑफ इंडिया, ये एक ऐसा प्रोफेशनल एसोसिएशन जहां जितने भी लॉयर्स हैं उन सब का रजिस्ट्रेशन किया जाता है, उनकी लाइसेंसिंग की जाती है। CA है, CA का भी लाइसेंस होता है, डॉक्टर है, डॉक्टर का भी लाइसेंस बनता है प्रैक्टिस करने का। और रही बात इनकी लॉयर्स की, तो लॉयर्स का भी लाइसेंस बनता है। तो अगर इनमें से तीनों में से कोई भी गलत काम करता है, चाहे डॉक्टर हो, चाहे लॉयर हो, चाहे CA हो, चाहे इंजीनियर हो, कोई भी हो, इन सब के लाइसेंस बनते हैं। तो अगर ये गलत हरकत में पाया जाता है तो इनके सबसे पहले इनका लाइसेंस कैंसिलेशन होता है, उसके बाद इन पे बाकी जो लीगल प्रोसीडिंग्स हैं वो की जाती है। और लाइसेंस कैंसिलेशन का एक ही ऑब्जेक्टिव होता है कि उन्हें उनके प्रोफेशनल जो डिग्रीज हैं या जो प्रोफेशनल एटीट्यूड है उनकी याद दिलाई जाती है कि आपने मतलब एक ओथ टेकिंग की थी कि हम कोई भी इलीगल एक्टिविटी नहीं करेंगे एंड सो ऑन। ठीक है। फिर है एग्जिस्टेंस ऑफ एथिकल कोड्स, जो मैंने भी बताया कि what to do and what not to do, यानी डूज एंड डोंट्स की लिस्ट बनी होती है कि आप ये करेंगे, आप ये नहीं करेंगे। एक डॉक्टर के लिए सबसे बड़ी चीज होती है उसकी हिप्नोक्रेटिक ओथ, यानी उसके अकॉर्डिंग वो मतलब एक शपथ लेता है कि मैं मतलब हर पेशेंट की पूरी मन से सेवा करूंगा एंड उसका इलाज करूंगा एंड ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत कुछ होता है।
तो अगर वो उस पर्टिकुलर कसम यानी जो ओथ है उसको उसके अगेंस्ट अगर जाके काम करता है तो वो उसके अनएथिकल कोड्स ऑफ कंडक्ट में चले जाता है। यानी उसने शपथ ली थी कि मैं मतलब क्या मतलब लालच दिमाग से काम नहीं करूंगा, मनी माइंडेड नहीं रहूंगा, लोगों की सेवा करूंगा और पता नहीं क्या क्या, और अगर उसके अगेंस्ट वो जाकर कहता है कि नहीं मुझे हर चीज के लिए पैसे चाहिए तब मैं काम करूंगा, तो that is against ethical codes. Ethical codes का मतलब है हर एक चीज का एक ट्रांसपेरेंट ऑपरेशन होता है जिसमें अच्छाई और बुराई दोनों होती है। तो यहाँ पे एथिकल कोड्स का मतलब है अच्छाई और बुराई की एक लिस्ट कि इस काम के लिए क्या अच्छाई क्या दिखाई गई है और क्या बुराई है, तो उनमें से आपको सिर्फ अच्छाई को फॉलो करना है, बुराई को नहीं, ठीक है। यानी dos and don'ts, that's it. और लास्ट है सर्विस मोटिव। भाई हर एक प्रोफेशनल का एक इकलौता मोटिव होता है सर्विस मोटिव, और उस सर्विस के लिए वो चार्ज करता है। वैसे ही आपके मैनेजर्स भी होते हैं जो कि अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस में जाते हैं और वहां के जो लोग हैं उनको सर्विस प्रोवाइड करते हैं और उस सर्विस के लिए उनको अच्छी खासी सैलरी प्रोवाइड की जाती है, ठीक। और इस सर्विस मोटिव में उनकी सर्विस दो लोग को जाती है, एक तो जिसने आपको हायर किया एज ए मैनेजर और दूसरा उस सोसाइटी को जो कि आपके बिजनेस मैन के यानी आपके बिजनेस में आ रही है, आपकी सर्विसेज या गुड्स जो भी आप ऑफर कर रहे हैं उसको एंजॉय करने आती है, उसका लाभ लेने आती है, ठीक है। तो आज के लिए मैं इतने ही पे रोक रहा हूँ। आशा करता हूँ आपको ये लेक्चर पसंद आएगा, आप इसे अप्रिशिएट करेंगे और मुझे और बेटर करने के लिए मोटिवेट करेंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूँ, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ और एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और अपने इस चैनल को और आगे बढ़ाइए, इसे और ज्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए ताकि इसका फायदा हर एक इंसान तक यानी हर उस इंसान तक पहुंचे जो कि Commerce पढ़ना चाहता है, ठीक है। Thank you so much.